में आपका स्वागत है भारत की नहीं पूरी दुनिया कोरोना वाइरस के डर के साय में है यहां वाइरस दुनिया के 195 से ज्यादा देशों में फैल चुका है और इसलिए पूरी दुनिया डरी हुई है लोग डरे हुए भारत सरकार ने भी इस वाइरस से निपटने के लिए 21 दिनों का लॉकडाउन घुशित किया है और यह लॉकडाउन घुशित करने के साथ ही लोग डर के साय में है समरम की स्थिति में है भारत में कापी सारे मजदूर गरीब महिलाएं बच्चे बुडे और बिमार लोग इस समस्या में है समरम की स्थिति में है मैंडम आपका बहुत बसवागत है मेंटीनियूज में दन्यवाद यह जो कोरोना वाइरस की वज़े से जो लोगों में अभी एक डर है या लोग पूरे तरह से घरों में बन हैं तो इसमें ज्यादा तर जो लोग है वह गरीब मजदूर या बच्चे महिला बुरे बिमार इस प्रकार के लोग दिश में जा रहा है और अभी अभी जो डबली एचो है उसके निदेशक का भी एक स्टेटमेंट आया था कि यह लॉपडाउन के वज़र से ही और कोरोना वाइरस चला जाएगा ऐसा नहीं है तो इस दोरान जो समय मि जो हूंगा कि इसो कि स्वास्ता सुविधा है हमारी जी मुझाशन का कि स्बम का दबाव निर्माण हो रहा है कि समस्या वह यह स्योप्सिट में पढ़े सकत करने से कुछ समश्या खतम हो सकती यह कि लोगों को सक्रमन से बचा जा सकता हैक लेकर इससे दूसरी स्तिति है सा निपताई नहीं जा सकता करने से पहले देश राज्य सरकारे और केंद्र सरकार को समय करना सब दो 1 गर में पर दमीद और यहती प्रयाantine लेकिन ऐसा हुआ है दूसरी बात की देश में पहले से दवाव है इतने से ज़्यादा है उतने नहीं है जो प्रावेट है वो तो उनका विजनेस है वो यह नहीं देखते हैं कि लोग मर रहे हैं या उनकी मौरलिटी खतम हो जाती है आप देखेंगे कई बारा साहता है कि उनके बंद्लें पैसे मांगते उनके पास पैसे नहीं होते तो यह समझ्चा हमेशा रहेगी लेकिन हम आगे से अभी लागडाउन से दूसरी समझ्चा आएंगी जैसे जो बुटे लोग है उनको डाबेटी है उनको दवाय कैसे मोहाय कर तो क्या अगर नहीं घर तक भेज रहे तो क्या वो संक्रमन बढ़ेगा नहीं है और यह बात है जो मैलाई गर्व होती है उनके चेक पर उनके डीलीवरी कर समय हो तो क्या सरकार ने मोबाईल व्यानों उनके लिए मुहाय कराई है कि कोई मोबाईल इस्पंसरी हो घर जाए सब जगा आज कल इंडिया में जो मात्रु सिरक्षा के नाम पर वो जो भी योजना चल रही है उसके लिए सरकार के पास डबले उचे से भी पैसा आता है अलग से खंड है फिर भी क्या उन महलाओं की जाते हो रही है क्या उनके डिलेवरी समय नजदीक आ रही है तो उसका क प्रेला है बच्चे है डाइरेया से मरने वाले लोग है और अभी जो भुकमरी से मरें गें लोग क्योंकि गरिब तो रोज कमा के खाता है और कुछ लोग उनकी जैसे सब्जी वाले हैं बहुत सारे फ्रेदी वाले लोग है वो दुसरों के उपर आर्णिक पीजीते है तो आईसे लोगों का जीवन तो बहुत दूबर होता दिख रहा है हमें कई सारे मैसेज आ रहे हैं इससे समझ्चा बहुत ज्यादा तग्री हो जाए अगर सरकार किसी चीज को बंद कराती है तो उसके बदले उसको वहाया करानी पड़ेगी क्योंकि अवश्यक सेवा है जैसे रेल बंद कर दी कोई दिखत्री लेकिन जो मेडिकल सर्विसेज है वो तो बहुत जरूरी दे नहीं पड़ेगा सरकार को नहीं तो उससे ज्यादा मोते हो जाएगी आप देखेंगे कि अगर आम इसको कोरणा वाइरस को छोड़े जैसे अभी तक देश में दस ही मोते हुए लेकिन दुसरी बिम्मारी से मोते उसका तो को आखड़ा आई नहीं रहा है तो उसको कैसे हम देखेंगे तो सभी को और यह जो चीसी मोबाइल इस्पेंसरी है जो सरकार में भयान बनाने चाहिए मोबाइल उसमें डाक्तर्स हो पैरमेडिकल स्टाफ हो मेमरीज का बीपी नाफे शुगर नाफे उनको दवाय करें टीवी की दवाय घर में घर-घर पोच जाए तब जाके इस दवा है कि गिरत्त में आ रहे हम लोग इस तरफ सरकार को बहुत जरूरी धान देना चाहिए अपनी मस्नेरी को लगाना चाहिए यह अगर मेडिकली अपाथ है मतलब तो इमर्जेंसी है तो उसको दूसरे भी ऐसे हम मरने के लिए नहीं सोड़ सकते दूसरे बिमार लोग अच्छ जाये बच्चे या सपाइकर में गरीब यह लोगों के सामने कौन सी समस्या हो सकते जिसके ओपर हम सब लोगों को ज्यां देना जोए जैसे कि हम देखते हैं पता है कि कुरेदेश वर नगी शेहर है शेहरों में 40% से ज्यादा लोग जुगी जोपड़ियों में रहने वाली जो लोग है वो दस बाय-दस की छोटे से कमरे में रहते हैं अब इतने से छोटे से घर में अभी देली वेजिस वाले लोग है वो अभी काम पे नहीं जा रहे हैं उनको काम नहीं है तो अभी जो उनका ठेला है वो नहीं लग रहा है या फिर कोई भी जो काम कर रहे है मतलब गर काम करना जो महिला थी वो घर पे बैठी हैं यहां थे कि उनके बच्चे भी स्कूल बन हो लिए तब दस बैदर्स के घर में जिसने वही पर उनका किचन आए वही पर उनका बेडरूम है जो भी गए उसे में और उसे में कैद कर दिया उनको अभी बच्चे वाक्ति परेश करना और दस रुपय का तेल लाकर खाना है अपिर आदा चुल चावल लाकर खाने वाले रोग है क्योंकि मेजर उनके बारे में सरकार ने सुचा जो बिपेल अंडर बिपेल है उनके लिए कि हम भई दो मेने का एक मेने का राशन एक इम यह सब योज न बनाने से पहली आप कल पर्शी की बाद है तो 20 रुपय की किलो वाले ट्रोमाटो अभी देर सो रुपय में बिक रहा है तो अभी वह खाएंगी क्या एक तो कम देरी दाने वाले है दूसरा उनके पास मिल ले रहा है तो वह सबसे बड़ी दिक्कत उनके हो लिए और बहुत सरी चीजे मतलब घर जग्ड़े है क्योंकि सब पैसे हीने काम नहींगे और घर में कय्ड है तो वह फ्रस्टेशन सब के निकल आएगा तो घर में जग्ड़े को सले किसे हो सकते और जिसना प ai जो सॉक आधक और ब sap हॉआ हमेंimar और लोग निकल लोग एक के इतने अदर तो कुलिस नहीं हारी है तो वहाँ पर तो लोग अंदर घूम रहे हैं लेकिन बाकी कीज़ें नहीं है क्योंकि एक दूसरे को मदद भी नहीं कर सकती है क्योंकि हर किसुक्त अपना घर देखना है और 18 दिन उनको बिताने है तो एक सबसे बड़ी समय हमें के सामने है कि वो अपना हर दिन का गुदारा नहीं हो जाधा इसके लिए लोग आपने तरफ से क्या-क्या करत किया जाना चाहिए लोगों ने खुद अपना ध्याँ रखनाते हैं दुसरे बात जो आपसाफपाई है उसका बहुत जरूरी है दुसरे बाहर से जो लोग आने वाले या कुछ यह समान लेने जा रहे हैं, इन लोगों को अपने हाथ हैं बहुत अची तरह से वाश करने हैं, उस तरह कि कहीं भी बाहर जाए तो टच नहीं करें, मतलब थ्यूए नहीं चीजे को, पैनिक नहीं होना चाहिए, घर में रहे के पैनिक नहीं होना चाहिए, जैसे अनको एंजै करने का उन नहीं ठाना जılan वह दर्थ को कम करने की कोशिक करी, तो हमारे लोगों को भी यह ओसा करना चाहिए, तो बहुत जरूरी चीजें नहीं चीजे सरकार दे सकती हैं, और जो स्वेशने वो भी उन लोगों के घर आनाज पोचा है, जो जिस मा के दूध नहीं आता, तो उनके बच्चों को दूध चाहिए, तो बहुत जरूरी चीज़ सरकार ने काम करना चाहिए, सरकार यह तो कर रही है, कि हाँ वो नहीं होना चाहिए, कि फैल नहीं है, इसलिए, लेकिन यह अके और सरकार की जब से निजी क्रमवार लोह सीटे भरी नहीं है, तो जो लोग अंडिवटी उनके दवाों है बहुत ज़ादा उनका पईवार के पास हो जाने रहे तो फैले बच्च hall कि जो व्रश्टाइद पुरी तरसी निजिक शेत्र पर दृज आने ने कि तरंप पे जिर तो सरकार और सरकार की मशनरी और लोगों ने इस जो मजबूत होके डड़ना होगा जैसे इन्होंने कहा कि सफाई कर्मी के बार हैं तो सफाई कर्मी जो है यह जब भी यह बीच बाला जो पिरेड है अभी लॉक्डाउन के बीच का तो जारतर डॉक्टर नर्स और पर यह सफाई कर्मी या इस काम से जोड़े हुए जो भी पैरामेडिकल की लोग है यह इनके उपर काफी दभावा आई आता तो इनके लिए सरकार ने किस प्रकार की नीटी आपनानी चाहिए ने पिस प्रकार की कि दमराओं की लिए Standard प्रोटेक्शन किसी कर राता नहीं है तो क्या वह एक तरह से सवाल उठ रहा है क्या वह इंसान नहीं है वह इंफेक्टेट होंगे उनकी फैमिने के साथ पूरा बस्ती है वह इंफेक्ट हो रहा है और उनको किसी तरह के बता भी ने सकते क्योंकि जो भी ट्रीटमेंट है सिर्फ जगा पर है कोई प्राइवेट आस्काल तो उसको यह ने करेगा तो गवर्मेंट में भी एक तरह से जितने भी मेडिकल स्टाफ है असकताल की और सपाई करने चाहिए इनका खास तरह से प्रोटेक्शन के तौर पर उनको मुर्या करने के जो भी सुविदाय है वो देनी चाहिए तो आपने पतलब जो चिंता गट्री किये माईलाओं के बारेने या बच्चों के बारेने सुविदार के लोगों के पारेने तो इसके उपर सभी लोगों ने ध्यान देना आवश्यक है और यह जो समय है हमारे पास अभी लागडाउन के बीच में इसमें जादा से ज़्यादा स्वच्चता के उपर ध्यान देना चाहिए और सडकार की तरप से यह जो डॉक्टर है अगराई जादा से जादा से जादा पर जो भी स्वास्त सुविदा है प्रोटेक्शन की मास्क से लेकर सारी चीज़ें उनके पास मुहिया करनी चाहिए यही हमारे चर्चने से उबर कर आ रहा है आप सभी का धन्यवाद